हेलो दोस्तों, welcome to Decode Indian. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिजनेस टुडे का आर्टिकल है ये, State Bank of India जो कि हमारे देश का सबसे बड़ा सरकारी बैंक है। तो SBI यहाँ पे एक बहुत ही अलग तरीके का पहल शुरू करने वाला है। SBI क्या करेगा, अपने वैसे borrowers के घर पे SBI chocolates भेजेगा जिन borrowers को लेकर के SBI को लग रहा है कि ये तो लोन के repayment के ऊपर default करने वाला है, तो इन borrowers के घर में SBI chocolates भेज करके उनको याद दिलाएगा लोन के repayment के बारे में। आइए इसको थोड़ा डिटेल में देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे State Bank of India क्या करेगा, अपने वैसे borrowers के घर पे पैक ऑफ chocolates भेजेगा जिसको लेकर के SBI को ऐसा लग रहा है कि इस borrower का जो मंथली इंस्टॉलमेंट है उसके ऊपर वो default करने वाला है, अपना जो उसका EMI है उसको वो नहीं चुकाएगा। तो वैसे borrowers के घर पे SBI pack of chocolates भेजने वाला है। अब सवाल ये आता है कि SBI को कैसे पता चलेगा कि कौन सा borrower default करने वाला है। तो यहाँ पे SBI ने ये नोटिस किया है कि जब भी कोई borrower लोन का default करने वाला होता है तो वो बैंक की तरफ से जो रिमाइंडर कॉल आता है उसको वो आंसर नहीं करता है। तो इस तरीके से यहाँ पे SBI को पता चल जाता है कि कौन सा borrower default करने वाला है। अब इन borrower के साथ बातचीत करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? बैंक को ऐसा लगता है, SBI को, कि इन borrower के साथ बातचीत करने का सबसे अच्छा तरीका है इनके घर पे जाकर के इनसे मिलना, अनअनाउंस तरीके से, बिना बताए हुए, एक सरप्राइज देते हुए इनके घर पे जाकर के इनसे मिलना और इनको बताना कि इनका लोन का जो repayment है वो बाकी है। और जब SBI के रिप्रेजेंटेटिव इनके घर पे पहुंचेंगे तो चॉकलेट के साथ इनके घर पे पहुंचेंगे। ये पूरा इनिशिएटिव है जिसको कि SBI लाने वाला है। अब देखिए SBI अभी क्या कर रहा है, तो अभी दो fintech कंपनियां हैं जिसके साथ SBI ने पार्टनरशिप किया है। अब ये जो दोनों fintech कंपनियां हैं ये artificial intelligence के ऊपर काम करता है। तो यहाँ पे इन दोनों fintech कंपनियों के साथ मिल करके SBI का जो ये पहल है उसके ऊपर टेस्टिंग अभी चल रहा है, अभी इसको लॉन्च नहीं किया गया है। अब इनमें से एक जो fintech कंपनी है वो क्या कर रहा है, तो borrower के साथ वो बातचीत कर रहा है लोन repayment को लेकर के, और जो दूसरा fintech कंपनी है वो SBI को अलर्ट कर रहा है कि कौन सा borrower default करने वाला है। अब जो borrower default करने वाला है उन borrowers के घर पे इन fintech कंपनियों के रिप्रेजेंटेटिव पहुंचेंगे, चॉकलेट के साथ पहुंचेंगे और इनको याद दिलाएंगे कि इनका आने वाला EMI है, अगले मंथ इनको EMI अपना पे करना है। ये पूरा इनिशिएटिव हो गया। अब देखिए SBI ने ये फैसला क्यों लिया है, क्यों SBI इस तरीके का इनिशिएटिव को ला रहा है, तो SBI के अंदर अगर आप रिटेल लोन का ग्रोथ देखेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा देखा गया है और यहाँ पे रिटेल लोन के बेटर कलेक्शन के लिए ही SBI इस तरीके का इनिशिएटिव लाने वाला है।
SBI का जो रिटेल लोन है उसमें 16.46% का ग्रोथ देखा गया है और अप्रैल टू जून क्वार्टर में ये बारह लाख चार हज़ार दो सौ उनासी करोड़ रुपए रिकॉर्ड किया गया है। अगर हम पिछले साल देखेंगे तो सेम पीरियड में ये दस लाख चौंतीस हज़ार एक सौ ग्यारह करोड़ रुपए रिकॉर्ड किया गया था। तो यहाँ पे जो रिटेल लोन के अंदर इतना अच्छा ग्रोथ देखने को मिला है तो उसके बेटर कलेक्शन के लिए इस तरीके के इनिशिएटिव को SBI लाने वाला है। अब यहाँ पे ये जो 12 लाख करोड़ का रिटेल लोन है जो कि SBI के द्वारा दिया गया है, तो इसमें personal, auto, home, education loan शामिल है। और अगर आप होम लोन को देखेंगे तो 12 लाख करोड़ में से 6.3 लाख करोड़ तो होम लोन ही है। तो इस तरीके से यहाँ पे इन सभी लोनों का जो repayment है उसको करने के लिए अच्छे तरीके से SBI इस तरीके का पहल को लाने वाला है और ये अपने आप में एक बहुत ही अलग पहल है। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching.